जो प्लांट हमारा root bound हो चुका है उस पर चींटियाँ बहुत जल्दी अटैक करती हैं। तो आप चेक कर सकते हैं कि आपका प्लांट root bound हुआ हो। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। हाजिर हूँ एक इंटरेस्टिंग विषय के साथ। हमारा प्लांट root bound हो गया है, इसको कैसे पहचानें? इसके तीन प्रमुख लक्षण मैं शेयर करूंगी, जिससे आप अपने प्लांट की root bounding को ईज़िली identify कर पाएंगे। सो video में बने रहें। मेरे कुछ प्लांट root bound हो गए थे तो उनकी मैं रिपोर्टिंग कर रही थी, तो आप लोगों से share कर रही हूँ कि आप अपने plants ki root bounding ko kese identify कर सकें। तो ये देखिए, ये कितना बुरी तरह root bound हुआ है। पहली निशानी है दोस्तों कि आपका प्लांट डल सा हो जाएगा, मुरझाया सा लगेगा, चाहे आप जितना भी पानी दें उसकी रंगत डल ही रहती है। तो पहली निशानी है आपके प्लांट का डल होना। मेरा ये प्लांट इस पॉट में था, यदि मैं अभी इसे रिपोर्ट नहीं करती तो ये गमला तोड़ देता। ये देखिए कितनी बुरी तरह से root bound हुआ है। जो प्लांट हमारा root bound हो चुका है उस पर चींटियाँ बहुत जल्दी अटैक करती हैं, वो पूरी अपनी कॉलोनी बना लेती हैं वहाँ, क्योंकि यहाँ आसानी से उनको छिपने रहने को मिल जाता है। ये देखिए, यदि आपके गमले के बॉटम में चींटियाँ नज़र आएँ तो आप ज़रूर एक बार चेक करें, कहीं root bound तो नहीं हो गया। ज़मीन में लगे हुए पौधे को जगह की कोई कमी नहीं होती, वो चारों तरफ अंदर ही अंदर ज़मीन में अपने जड़ों का फैलाव करता रहता है। लेकिन जब हम गमले में लगाते हैं तो उसे एक सीमित जगह मिलती है और उसे जगह नहीं मिलती है तो बाहर आने की कोशिश करने लगता है। उस कोशिश में वो गमला तोड़ देता है या और खाना नहीं मिलता उसको, तो वो प्लांट हमारा मर जाता है। इसलिए टाइम टू टाइम रिपोर्टिंग करना ज़रूरी होता है। अपने प्लांट की root bounding को पहचाने। अभी मार्च का सेकेंड वीक चल रहा है और मैं अभी रिपोर्टिंग कर रही हूँ, क्योंकि मेरी मजबूरी भी है, क्योंकि ये गमले को तोड़ देता और अभी इतना टेम्परेचर भी ज़्यादा नहीं हुआ है कि हमारे प्लांट को कुछ नुकसान हो, तो मैं इसको रिपोर्ट कर दूंगी। रिपोर्ट करने का तरीका है, अब इसके रूट बॉल को मैं आधा कट कर दूंगी और इसके बाद एज it is इसको उसी गमले में या फिर देखूंगी उससे बड़े साइज़ के गमले में लगाऊंगी। तो यही तरीका है। मैं video उस रिपोर्टिंग की इसलिए नहीं कर रही हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैं कई बारी रिपोर्टिंग करना बता चुकी हूँ। जब प्लांट root bound हो जाता है तो वो अपनी जड़ों को फैलाने के लिए जगह ढूंढता है, तो ये बॉटम हॉल जो है वहाँ से जड़ें ज़मीन में डालने की कोशिश करता है, तो वहाँ से निकलने लगती है। तो आप चेक कर सकते हैं कि आपका प्लांट root bound हुआ हो तो नीचे से उसकी जड़ें विजिबल हो रही हैं, तो आप समझ जाएं कि आपका प्लांट root bound हो चुका है। कई बार जब आपका प्लांट बहुत अधिक root bound होता है तो गमले के ऊपर से भी उसकी जड़ें विजिबल होने लगती है, मिट्टी लगभग सारी ख़त्म हो जाती है। मैंने अपने इस प्लांट को रिपोर्ट कर दिया है।
ये इसका नाम मुझे हिंदी में नहीं पता है, लेकिन हमारे यहाँ नेपाली में इसे बेसारे फूल कहते हैं। बड़ा ये इसकी ना तीखी सी गंध होती है, जैसे तेज पत्ता की होती है ना, उससे भी अधिक तेज गंध होती है इसमें, महक इसकी। और ये एक्चुअली मेडिसिनल प्लांट है, इसके बहुत सारे मेडिसिनल वैल्यू हैं और ये तराई क्षेत्रों में मिलता है हमारे वहाँ। तो ये मुझे किसी ने गिफ्ट किया था, इसलिए मैंने लगाया। इसकी मैंने फूल तो अभी तक तो नहीं देखे हैं, तो प्लीज़ आप लोगों यदि इसका नाम जानते हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा। बड़ी तीखी सी स्मेल होती है इसमें और काफ़ी अच्छा माना जाता है इसे घर में लगाना। तो इसको मैंने इस तरह के कनस्तर में लगा दिया। इसका ढक्कन कट किया हुआ है, उसको मैं अलग से एक डीआईवाई करूँगी तो शेयर करूँगी। तीसरा और प्रमुख लक्षण, जब आप अपने प्लांट को पानी देते हैं तो गमले में पानी दो सेकंड भी नहीं रुकता है, वो तुरंत के तुरंत बाहर निकल जाता है, क्योंकि उसकी पूरी उसमें मिट्टी तो है ही नहीं, जड़ें बस हैं, तो वो पानी ठहरता ही नहीं है, मिट्टी अपने अंदर पानी लेता ही नहीं है, सारा का सारा पानी गमले से बाहर निकल जाता है। तो वो सबसे प्रमुख निशानी है कि आपका प्लांट root bound हो चुका है। बस यही तीन बातें हैं जिनसे हमें पता लग जाता है कि हमारा प्लांट root bound हो चुका है। आशा करती हूँ मैं आप लोगों को अच्छी तरह से एक्सप्लेन कर पाई हूँ कि आपका प्लांट root bound है तो कैसे identify करें। वीडियो ज़रा भी पसंद आई हो तो लाइक करने में कंजूसी ना करें, कमेंट करें, share करें और जो मेरे चैनल में बिल्कुल नए हैं तो subscribe किए बिना ना जाएं, मेरा हौसला ज़रूर बढ़ाएं। और यदि वीडियो पसंद ना आई तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट video में फिर किसी जानकारी के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद एंड बाय बाय।